कश्मीरी पंडितों के नरसंहार पर बनी फिल्म the Kashmir files को रिलीज हुए महीनों हो गए, लेकिन उस फिल्म से कुछ लोगों में उपजी उदर पीड़ा आज भी शांत नहीं हुई है। हालांकि the Kashmir files super duper hit हुई और जमकर दर्शकों ने देखा और करोड़ों का बिजनेस किया, लेकिन उस फिल्म के माध्यम से जो सच दिखाया गया था वो आज भी कुछ लोगों को पच नहीं रहा है। Israeli filmmaker Nadav Lapid ने the Kashmir files को वल्गर और Propaganda Film बताया है।
By the movie Kashmir Files that felt to us like a propaganda vulgar movie inappropriate for an artistic competitive section of such a prestigious film festival.
Goa में तिरपनवें international film festival of India समापन पर उन्होंने कहा कि हम परेशान हैं कि ऐसी फिल्म इस समारोह में दिखाई गई। यह फिल्म बेहद वल्गर है, रैपिड jury head है। हालांकि लेपिड के इस बयान पर israel के राजदूत नाओर गिलोन ने उन्हें फटकार लगाई है। गिलोन ने बयान पर खेद जताते हुए कहा है कि मुझे आपके बयान पर शर्म आती है। इस बयान के बाद जिन लोगों को इस फिल्म से दिक्कत थी वो गैंग पूरी तरह से इस फिल्म को नफरती फिल्म साबित करने के लिए टूट पड़ा है और कहा जा रहा है कि यह फिल्म Propaganda Film थी। अब यह गैंग जिस व्यक्ति के बयान को आधार बना रही है उस व्यक्ति के बारे में जान लेना बहुत ज़रूरी है। हालांकि इस आदमी के बयान को israel के राजदूत ने गलत बताया है, लेकिन फिर भी कोई व्यक्ति अगर अपनी राय रखता हो तो उसके तर्क को परखा जाना चाहिए। और इस आदमी ने फिल्म को Propaganda और बेहूदी कहा है, जबकि यह नहीं बता सकता कि इस फिल्म में गलत क्या है। खैर, यह आदमी israel का राणा अयूब है। यह व्यक्ति सदैव israel को कोसता है, इजरायली पहचान पर प्रहार करता है, उसकी सामूहिक चेतना को बीमार बताता है और भी न जाने क्या क्या कहता है। तो इसकी राय स्वाभाविक रूप से वही होनी थी जो भारत के वामपंथियों और कथित लिबरल्स की है। और हालांकि भारत की इस गैंग का आलम यह है कि अधिकांश लोगों ने तो फिल्म तक नहीं देखी है। फिल्म अग्निहोत्री ने बनाई है तो फिल्म कश्मीर पर है तो हो गई Propaganda. और इस फिल्मकार की टिप्पणी पर नाच रहे हैं ये वही लोग हैं जब ऋचा चड्ढा के सेना पर बयान की अक्षय कुमार ने आलोचना की तो कहने लगे कि कोई कनेडियन भारत के मामले पर टिप्पणी न करे। और आज एक इजरायली आदमी की बेहूदी बात को सिर माथे रखकर नाच रहे हैं। तो कह सकते हैं कि इस जमात की राय का कोई सिर पैर नहीं है। जहां एजेंडा सेट होता है वहीं पर यह इकोसिस्टम दोहराने लगता है। लेकिन इस फिल्म का ये लोग विरोध क्यों करते हैं, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। Vivek Agnihotri की फिल्म the Kashmir files जब से सिनेमा घरों में आई है तब से चर्चा में बनी हुई है। बॉक्स ऑफिस पर खूब चली, इधर परंपरागत मार्केटिंग नहीं होने के बावजूद हाउसफुल थी। जैसा कि अपेक्षित ही था, एक वर्ग इसे सिरमौर बनाएगा और एक वर्ग इसका विरोध करेगा। यहाँ तक कि ये लोग बिना देखे ही इस फिल्म के विरोध में उतर आए थे।
ये लोग तो पहले इस फिल्म को लेकर अत्यंत उदासीन रहे, जब इस फिल्म पर चर्चा होने लगी तो खारिज करने की जद्दोजहद में लग गए और यहाँ तक कि फिल्म देख भी ली तो ऐसा कुछ नहीं मिला जिसको झूठा बताया जा सके। नृशंसता और क्रूरता के दृश्य जो स्क्रीन पर उभरे, संभवतः सच उससे भी भयानक और असह्य होगा। तो भाई लोगों से फिल्म की प्रगति पचाए नहीं पच रही थी। कश्मीरी पंडितों के पलायन और उनकी हत्याओं का दोष कभी तत्कालीन राज्यपाल जगमोहन पर डाल रहे थे तो कभी भाजपा के समर्थन से बनी उस समय की सरकार पर। लेकिन इधर एक कुतर्क बहुधा दिया जाता है, सिर्फ हिंदू ही नहीं मुसलमान भी मारे गए थे, ये तर्क। इस दलील में बेईमानी और धूर्तता की बू आती है। वो इसलिए क्योंकि इस तर्क की दलील देने वाले की नीयत को परखिए, वो आखिर तपाक से यही क्यों कह रहा है, किस बात के उगड़ जाने से भयभीत है। जो लोग यह दलील तत्परता से दे रहे हैं, क्या वो तब भी यही कहते हैं जब किसी जुनैद को चांटा मारा जाता है तब कि बचाने वाले हिंदू थे? नहीं कहते। अगर मैं कहूँ कि हिटलर ने यहूदियों का नरसंहार किया और आप तपाक से बीच में बोल पड़ें और यह कहें कि उन्हें बचाने वाले जर्मन भी बहुत थे, इस दलील में बेईमानी निहित है। आपकी अंतर्श चेतना में किसी के लिए कुछ कोमल भावना है, क्योंकि आपकी पीड़ित की पीड़ा में कोई दिलचस्पी नहीं है जितनी कि दूसरे में है। सच बात तो यह है कि आपकी दिलचस्पी उस दूसरे में भी नहीं है, जबकि हमलावर के लिए दिल धड़क रहा है। दरअसल उसका संरक्षण करने के लिए ऐसी दलीलें दी जाती हैं। आप देखिए इन लोगों की टाइमलाइन, कहीं भी इनमें यासीन मलिक और बिट्टा कराटे के प्रति तनिक भी रोष दिखा है क्या? उन्होंने तो सार्वजनिक रूप से लोगों की अनेक हत्याएं करने की बात को स्वीकार किया है। यासीन मलिक से श्री मनमोहन सिंह और अरुंधति रॉय की हाथ मिलाते हुए मुस्कुराती हुई तस्वीरें हैं। क्या मुसलमान भी मारे गए थे वाली दलील देने वालों ने कभी इनकी आलोचना की? नहीं कर सकते। जब यासीन मलिक को सेकुलर कहा गया और कॉन्क्लेव में यूथ लीडर के रूप में प्रोजेक्ट किया गया तो ये लोग मौन थे और आज भी हैं। तो फिर ये लोग कैसी भी दलीलें दें, धूर्ततापूर्ण ही लगेंगी। जब भी नरसंहार हुए हैं वहाँ मानवीय पहलू भी उजले हुए, लोगों ने पीड़ा साझा की, लेकिन इससे वो मनुष्यता के खिलाफ हुआ अपराध गौण नहीं हो जाता। कश्मीर में पंडितों की पहचान के आधार पर उनको मारा गया, बर्बरतापूर्वक मारा गया और उस नरसंहार के केंद्र में इस्लाम, आज़ादी, भारत विरोध और अलगाव ही था। भले ही अच्छे मुसलमानों ने अपने हिंदू पड़ोसियों के लिए कितनी ही जानें दी हों, इधर कोई लंपट अगर किसी अब्दुल के थप्पड़ मार दे तो समूचा हिंदू समुदाय नफरती और सांप्रदायिक हो जाता है, और उधर हिंदू महिलाओं का सामूहिक बलात्कार किया गया, आरी से काट दिया गया और सामूहिक रूप से गोलियों से भून दिया गया, तो भी शांति प्रियता कायम रहती है। अगर आतंकियों की करुणा और उदारता देखनी है तो शिकारा देखनी चाहिए। और भी अनेक प्रेम कहानियाँ बनी हैं। नंगा सच देखना है तो दिल पर पत्थर रखकर the Kashmir files देखनी होगी।
और वैसे भी अब रोने से कोई फ़ायदा नहीं है। इस कार्यक्रम में सरकार के मंत्री मौजूद थे। सरकार द्वारा इस Israeli फिल्मकार को ज्यूरी में शामिल किया गया। क्या सरकार इतना भी होमवर्क नहीं कर सकती कि आप किसी आदमी को लेकर आ रहे हैं? इस वीडियो के रिकॉर्ड होने तक Israeli राजदूत के अलावा किसी का भी आधिकारिक बयान नहीं आया है। सरकार को अपनी स्थिति स्पष्ट करनी चाहिए। कश्मीरी पंडितों के नरसंहार पर बनी फिल्म को कैसे बेहूदी कहा जा सकता है? क्या यह कश्मीरी पंडितों का अपमान नहीं है? क्या उनके साथ हुई ज़्यादतियों को जस्टिफाई करना नहीं है? क्या यहूदियों के नरसंहार पर बनी फिल्म को बेहूदी या Propaganda कहा जा सकता है? और उनके नरसंहार को इतिहास ने जिस संवेदनशीलता से दर्ज किया है, क्या कश्मीरी पंडितों का यह हक नहीं बनता? यह सवाल सरकार से है, अनुराग ठाकुर से है। मेरा ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब कीजिए Kumar Shyam यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन भी दबाना न भूलें।